Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं बताने वाली हूँ Deep neck pe blouse back neck की डिज़ाइन जो आप ब्लाउज के किसी भी साइज़ पे बना सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बेस वाले फैब्रिक पे कटिंग करेंगे। तो ब्लाउज़ की टोटल लेंथ है 11.5 इंच, 1 इंच मैंने एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए रखा है। शोल्डर की विड्थ है 5 इंच एंड आर्महोल है 5.5 इंच। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से हमें मार्क करके लाइन ड्रॉ कर लेनी है। लाइन ड्रॉ कर लेने के बाद फ्रेंड्स हमें ब्लाउज़ का फोर्थ पार्ट लेना है। तो ब्लाउज़ है 28 इंच, तो उसका चौथाई भाग हम 7 इंच रखेंगे एंड 2 इंच हम एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए रखेंगे। बॉटम के साइड से फिटिंग है 26 इंच, उसका चौथाई भाग हम 6.5 इंच रखेंगे एंड 2 इंच हम एक्स्ट्रा मार्जिन के लिए रखेंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से हमें मार्क करके लाइन ड्रॉ कर लेनी है। आर्मोल पे 1 इंच की गुलाई देते हुए हमें इस तरीके से मार्क कर लेना है एंड मार्क कर लेने के बाद फ्रेंड्स हम एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे। इसी के साइज़ का हमें मेन फैब्रिक को भी कट कर लेना है। इसके बाद फ्रेंड्स हम नेक डिज़ाइन के लिए मार्किंग करेंगे। तो फ्रेंड्स, बॉटम के साइड से हमें 2 इंच पे इस तरीके से मार्क करके लाइन ड्रॉ कर लेनी है एंड 1 इंच का हम गैप रखेंगे लाइन में एंड लाइन की लेंथ रखेंगे हम 2 इंच। तो इस तरीके से हम मार्क कर लेंगे। अब हमें फ्रेंड्स ऊपर के साइड से नेक की विड्थ रखनी है 2.5 इंच एंड नेक की लेंथ रखेंगे उतना ही जितना हमने 2 इंच पे मार्क किया है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स हमें लाइन ड्रॉ कर लेनी है। लाइन ड्रॉ कर लेने के बाद फ्रेंड्स हमें नीचे के साइड से 4.5 इंच पे इस तरीके से मार्क करना है एंड बाहर के साइड से हम 1 इंच पे इस तरीके से मार्क करके हमने जो 2 इंच का लाइन ड्रॉ किया है उसमें इस तरीके से मिला लेना है एंड ऊपर के साइड में हम हल्का राउंड देते हुए नेक डिज़ाइन की मार्किंग कर लेंगे। अब हमें फ्रेंड्स नेक के फैब्रिक को कट कर लेना है। कट कर लेने के बाद फ्रेंड्स मैं पेपर पेस्टिंग का यूज़ करूँगी। अगर आपके पास पेपर पेस्टिंग ना हो तो आप नॉर्मल स्टिच करके नेक को पलट सकते हैं। फ्रेंड्स, पेपर पेस्टिंग को हमें नेक के चारों तरफ से 1 इंच एक्स्ट्रा रखना है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स हमें पेपर पेस्टिंग को अच्छे से सेट कर लेने के बाद हमें मार्क कर लेना है एंड मार्क कर लेने के बाद फ्रेंड्स हम चारों तरफ से 1 इंच एक्स्ट्रा रखते हुए इस तरीके से कट कर लेना है। कट कर लेने के बाद फ्रेंड्स हमें बेस वाले फैब्रिक के ऊपर इसको रखना है एंड अच्छे से सेट कर लेना है। एंड सेट कर लेने के बाद फ्रेंड्स हमें साइड से आयरन कर लेना है, बीच में हमें आयरन नहीं करना है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स हमने आयरन कर लिया है। बीच के पेपर पेस्टिंग को हमें कट कर लेना है। कट कर लेने के बाद फ्रेंड्स हमें मेन फैब्रिक को राइट साइड पे रखना है एंड उसके ऊपर हम बेस वाले फैब्रिक को इस तरीके से अच्छे से रख के सेट कर लेंगे। एंड सेट कर लेने के बाद फ्रेंड्स हमें पिन से अटैच कर लेना है। पिन से अटैच कर लेने के बाद फ्रेंड्स हमें नेक के ऊपर सिलाई लगानी है। तो नेक पे हमें हल्का सा गैप रखते हुए फिनिशिंग के साथ चारों तरफ सिलाई लगा लेंगे।
अब हमें फ्रेंड्स नेक के बीच के एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेना है एंड कट कर लेने के बाद फ्रेंड्स हम चारों तरफ़ कट्स लगाएँगे। इसी तरीके से फ्रेंड्स हमें कॉर्नर पे भी कट्स लगा लेना है। अब हमें फ्रेंड्स बेस वाले फैब्रिक को बैक साइड में करके नेक को सीधी साइड में पलट लेना है। इस तरीके से फ्रेंड्स हमने नेक को सीधे साइड में पलट लिया है। पलट लेने के बाद फ्रेंड्स हमें आयरन कर लेना है एंड बैक साइड से फ्रेंड्स हमें main fabric and base fabric दोनों को अटैच कर लेना है। इस तरीके से फ्रेंड्स हमें फिनिशिंग के साथ पूरे फैब्रिक को अटैच कर लेना है। एंड अटैच कर लेने के बाद फ्रेंड्स हमें एक्स्ट्रा फैब्रिक को चारों तरफ़ से कट कर लेना है। अब हमें फ्रेंड्स बॉटम के साइड से टू इंच का मैंने यहाँ पे फैब्रिक लिया हुआ है तो फैब्रिक को हमें बीच में इस तरीके से फोल्ड करके पूरे ब्लाउज़ में इस तरीके से हमें स्टिच कर लेना है। एंड स्टिच कर लेने के बाद फ्रेंड्स हमें फैब्रिक को पलट के उसके ऊपर से एक और सिलाई लगानी है। एंड बैक साइड से पलट के हमें एक बार और सिलाई लगा लेनी है। इसके बाद फ्रेंड्स हम बैक की टक्स को लगाएँगे तो शोल्डर से हमें बीच में इस तरीके से फोल्ड करके फोर इंच के लेंथ पे हमें बैक की टक्स को लगा लेना है। इसी तरीके से फ्रेंड्स हमें दूसरे साइड से भी बैक की टक्स को लगा लेना है। टक्स लगा लेने के बाद फ्रेंड्स हमें नेक के ऊपर सिलाई लगानी है तो इस तरीके से हमें फिनिशिंग के साथ सिलाई लगा लेनी है। इसके बाद फ्रेंड्स मैंने यहाँ पे एक फैब्रिक लिया हुआ है। फैब्रिक की विड्थ है फोर इंच एंड लेंथ भी फोर इंच है। तो इस तरीके से हमें फैब्रिक को रॉन्ग साइड पे फोल्ड करके हाफ़ इंच का गैप रखते हुए किनारे से सिलाई लगा लेनी है। सिलाई लगा लेने के बाद फ्रेंड्स हमें फैब्रिक को सीधी साइड में पलट लेना है। एंड पलट लेने के बाद फ्रेंड्स मैं यहाँ पे बीच में एक मोती लगाने वाली हूँ। तो इस तरीके से हमें पतला करके फैब्रिक को बीच में इस तरीके से मोती को लगा लेना है। एंड ऐसे ही फ्रेंड्स हमें चार ऐसे बना लेना है। अब हमें फ्रेंड्स एक पेपर को लेना है एंड पेपर के ऊपर हमें इस तरीके से सेट करके स्टिच करना है। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैं तीन को यूज़ करने वाली हूँ। अगर आप चाहें तो आप चार को भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से हमें सेट करके दोनों साइड से स्टिच कर लेना है। स्टिच कर लेने के बाद फ्रेंड्स हमें ब्लाउज में इस तरीके से नीचे साइड में रख के अच्छे से सेट कर लेना है। एंड सेट कर लेने के बाद फ्रेंड्स हम पिन से अटैच कर लेंगे। अटैच कर लेने के बाद फ्रेंड्स हमें नेक के ऊपर इस तरीके से दोनों साइड से सिलाई लगानी है। इस तरीके से फ्रेंड्स हमने दोनों साइड सिलाई लगा लिया है। सिलाई लगा लेने के बाद फ्रेंड्स हम बैक साइड से पेपर को रिमूव कर लेंगे।
अब हमें फ्रेंड्स दो फैब्रिक लेना है फोर बाई फोर इंच का। तो फैब्रिक को हमें राइट साइड पे इस तरीके से फोल्ड करना है एंड बीच में हमें डोरी को इस तरीके से रख के मशीन से अटैच कर लेना है। अटैच कर लेने के बाद फ्रेंड्स हमें एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके लटकन को सीधी साइड में पलट लेना है। ऐसे ही फ्रेंड्स हमें दूसरे लटकन को भी बना लेना है। अब हमें फ्रेंड्स ब्लाउज़ को लेना है एंड ब्लाउज़ के ऊपर साइड से हमें थ्री इंच का गैप रख के डोरी को मशीन से अटैच कर लेना है। इसी तरीके से फ्रेंड्स हमें दूसरे साइड से भी डोरी को अटैच कर लेना है। इस तरीके से फ्रेंड्स हमने दोनों डोरी को अटैच कर लिया है। फ्रेंड्स ब्लाउज़ का डिज़ाइन आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा and thank you for watching my video. Please like and subscribe my channel. Thank you guys, thank you so much.